हेलो गाइज़, आज मैं आपको कुछ फैक्ट्स बताने वाला हूँ टी का, जैसे कि इसका प्रोपागेशन कैसे होता है, इससे चाय पत्ती से जो हम चाय यूज़ करते हैं वो कैसे होता है। चाय पत्ती में मेनली दो तरीके से प्रोपागेशन होता है, एक तो कटिंग के थ्रू और एक होता है इसका सीड्स के थ्रू। जो कटिंग के थ्रू प्रोपागेशन होता है वो हम कटिंग के थ्रू इसलिए करते हैं क्योंकि उससे लीव्स हमें जल्दी मिलने लगता है, और जो सीड्स के थ्रू होता है उससे हमें लीव्स बाद में मिलते हैं, थोड़ा टाइम लगता है उसमें। जो कटिंग के थ्रू प्रोपागेशन होता है वो प्लांट्स लगभग सत्तर से अस्सी साल तक हमें लीव्स देंगे, और जो सीड के थ्रू होता है वो अप्रॉक्स हंड्रेड ईयर और मोर देन हंड्रेड ईयर्स भी प्लांट्स में फ्रूट देते हैं, सॉरी फ्रूट्स नहीं लीव्स देते हैं। तो जैसे कि ये आप ग्रीन लीव्स देख रहे हैं, यही पिकिंग होता है, सात से आठ दिन में पिकिंग हो जाता है और इसी से चाय पत्ती बनता है। इसमें पेस्ट का अटैक बहुत ही ज़्यादा होता है, जैसे कि ये देखिए आप, इसलिए यह सबसे ज़्यादा पेस्टिसाइड यूज़ होने वाला क्रॉप है। यह जो बागान है मेनली असम में है, बैजालोनी टी एस्टेट। मैं यहाँ पे एक agriculture consultant हूँ, तो मैंने आज सोचा आज थोड़ा चाय पत्ती के बारे में बताया जाए। यह बहुत ही high cost value revenue plant है। इसमें इसमें जो जब हम ग्रीन लीव्स को प्लकिंग कर लेते हैं तो बहुत सारे मेथड के बाद लास्टली फर्मेंटेशन के बाद में तब जाकर हमें चाय पत्ती तैयार होता है, जो कि हम पीते भी हैं। एक बार प्लकिंग करने के बाद सात से आठ दिनों में फिर से दूसरी बार प्लकिंग के लिए तैयार हो जाता है। जो इसका ओल्ड लीव्स है इसको हम प्लकिंग नहीं करते हैं क्योंकि इसका चाय पत्ती तैयार नहीं होता है। जो इसके न्यू लीव्स है सिर्फ उसी को प्लकिंग करते हैं।